बोल्ड सकाई पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो होली बहुत नस्दीक है और उससे पहले जो होली का वाली रात होती है वो तंत शास्त्र में बेहत विशेश मानी जाती है कहा जाता है कि इस दिन किये गए उपाय जल्दी शुब फल प्रदान करते हैं होली के एक दिन पहले कहीं तरह की तंत्र क्रिया की जाती है इससे सेहत और धन संबन्ती तमाम तरह की परिशानियों से निजात मिल जाती है तो चलिए जानते हैं ऐसे ही कुछ उपायों के बारे में अगर आपके किसी भी काम में लगातार बाधाय आ रही हैं तो होली पर हनुमान जी को इत्र और गुलाब की माला चढ़ाएं इन उपायों से आपकी परिशानियां दूर हो जाएंगी बात करें अगर दूसरे उपाय की तो हनुमान जी को चमेली का तेल और सिंदूर बेहत पसंद है इसलिए होली वाले दिन हनुमान जी को चमेली का तेल और सिंदूर जरूर चढ़ाएं इस उपाय से हनुमान जी का आशरवाद आपको मिलेगा बात करते हैं तीसरे उपाय की होली का वाले दिन हनुमान जी को पान का पत्ता, गुड़ और चना अर्पित जरूर करें इस उपाय से हर तरह के बिगड़े काम पूरे होने लगते हैं बात करेंगे चौधे उपाय की होली वाले दिन हनुमान जी की मूर्थी के सामने बैठ कर हनुमान चालिसा का पाट करें इससे काम में आ रहा विग्न दूर हो जाता है तो ये थे कुछ ऐसे आजान से उपाय जिसे अगर आप होली का वाली रात को करते हैं तो आपके जीवन में आ रही कई तरह की बाधाएं दूर हो जाती है तो फिर अगर आप भी किसी तरह की बाधा से परिशान है तो होली का वाली रात को इन उपायों को करके अपने जीवन की बाधाओं को आप दूर कर सकते हैं होलिका से जुड़ी कुछ विशेश जानकारियों के साथ बहुत जल्द मिलेंगे फलाल अभी के लिए बोल्ड स्काई पर बस इतना है